Hello friend, कैसे हैं आप सब। देखिए, आज का जो मेरा वीडियो का टॉपिक्स है वो है स्पेयर पार्ट को लेकर के। रिपेयरिंग के तो सभी टाइप्स के रिपेयरिंग के वीडियो मेरे चैनल पे हैं, आप लोगों ने देखा होगा और आप लोग देखते भी रहते हैं कि किसी भी टाइप्स का कोई भी कंसील सिस्टम हो, वन पीस टू पीस, सभी के रिपेयरिंग का जितने टाइप्स के Ballcock आते हैं, मैक्सिमम मैंने रिपेयरिंग के वीडियो सभी डाल रखे अपने चैनल पे और वहाँ से जाके काफ़ी लोगों ने जो है अपनी प्रॉब्लम खुद ही रिजॉल्व की है। लेकिन कई बार होता क्या है कि किसी व्यूअर्स का, मेरे पास कई व्यूअर्स, काफ़ी व्यूअर्स के कमेंट भी आए हैं कि हमारा पार्ट जो है repair नहीं हो पाता है, repair नहीं हो पा रहा है। तो क्या होता है ना, देखिए कोई भी पार्ट है, कोई भी प्रोडक्ट है, उसका एक लाइफ होता है। एक लाइफ मतलब कि जैसे अभी मान लीजिए एक Ballcock है सपोज, तो Ballcock का भी एक लाइफ होता है, उसके अंदर एक रबर का वाशर लगा होता है, तो उस रबर के वाशर का भी एक लाइफ होता है। वो बहुत ज़्यादा अगर आप चला पाएंगे तो रिपेयरिंग करके पाँच सात साल तक आप उसका वो चला पा चल चल सकता है। क्योंकि पाँच सात साल तक अगर वो भी डिपेंड करता है पानी के ऊपर। अगर पानी का क्वालिटी आपके यहाँ अच्छा है तो पाँच सात साल तक आप उसको चला सकते हैं। लेकिन अगर पानी में हार्डनेस ज़्यादा है, पानी में आपका सैंड आता है, रेत आता है और पानी आपका ज़्यादा हार्ड वाटर है, साल्टी वाटर है, तो वहाँ पे क्या होता है दो तीन साल में भी ख़राब हो सकता है, ऐसा है। तो इसमें क्या है कि जैसे कई बार कोई रिपेयरिंग करते समय कोई पार्ट टूट गया। अभी हमारे काफ़ी जो है व्यूअर्स ने, जब से मैं वीडियो डालना स्टार्ट किया है मैंने, तब से मेरे कई व्यूअर्स ने कमेंट भी किया है कि हमारा ये पार्ट टूट गया, ये अलग से मिलता है। तो देखिए क्या है ना कि Ballcock और साइफन इन सब के वाशर वगैरह नहीं आते हैं मार्केट में। flush valve का आता है, जो साइफन है उसका बड़ा वाशर आता है, लेकिन वो भी आपको ओरिजिनल वाशर जल्दी नहीं मिल पाएगा। और अगर आप ऑनलाइन देखेंगे तो ऑनलाइन आपको कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि उसका जो कॉस्ट है उसको आप परचेज़ करेंगे तो उसका कॉस्ट काफ़ी महंगा पड़ जाता है, तो वाशर वगैरह कोई आपको ऑनलाइन नहीं मिल पाता है। और दूसरा, जैसे जब क्या होता है ना, जैसे कोई पार्ट है, मान लीजिए वाशर वगैरह है सड़ गया, अब आप उसको सोचेंगे कि रिपेयरिंग करके इसको हम चला लेंगे, तो रिपेयरिंग करके वो नहीं चल पाएगा क्योंकि उसकी लाइफ ख़त्म हो चुकी है, वो सड़ चुका है। ठीक है, प्लास्टिक भी वीक हो जाता है। कई बार क्या होता है, रिपेयरिंग करते से करने के लिए आपने उसको खोलने की कोशिश की और वो टूट गया। टूटा क्यों? क्योंकि वो वीक हो चुका था, उसका आपने दस साल, आठ साल, सात साल उसको यूज किया और वो सड़ गया, ख़राब हो गया, तो वो रिपेयरिंग से नहीं चल पाता, तो पार्ट बदलने की ज़रूरत पड़ती है। अभी क्या है कि मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ इसमें मेरा मेन चीज़ ये पर्पज़ है कि हमारे जो व्यूअर्स हैं, कुछ हमारे पर्सनल कस्टमर भी हैं, जो लोग मुझे फ़ोन करते हैं, कॉल करते हैं कि हमारा ये पार्ट ख़राब हो गया, ये पार्ट हमें चाहिए, मार्केट में नहीं मिल पा रहा है, और काफ़ी जो हमारे व्यूवर्स हैं वो भी, उन्होंने भी कमेंट किया है कि ये पार्ट हमको यहाँ पे नहीं मिल पा रहा है, आप मुझे प्लीज़ बताएं कि हम कहाँ चलें। तो उसके लिए जो है मैंने एक रास्ता निकाला कि मैं खुद ही जो है स्पेयर पार्ट जो है प्रोवाइड करवाऊँगा आप लोगों को। आप लोगों को जिस भी मॉडल किसी भी कंपनी का हो और किसी भी टाइप का हो, one piece, two piece, conceal cistern, इनके आपको flush वाल दो ही चीज़ लगता है। Flush के अंदर दो ही चीज़ होता है, एक इनलेट वाल और एक आपका जो है flush वाल बोलते हैं जिसको साइफन बोलते हैं, साइफन और इनलेट वाल, Ballcock जिसको बोलते हैं प्लम्बर, दो चीज़ लगता है, एक नॉब लगता है पुश करने के लिए। ये तीन आइटम होते हैं कमोड के अंदर, चाहे वो कंसील सिस्टम हो, चाहे आपका टू पीस हो, वन पीस हो। तो ये इस टाइप का अगर कोई पार्ट आपका ख़राब हो गया हो और आपको मार्केट में नहीं मिल पा रहा हो, वैसे मार्केट में देखिए मिले आपको वो अलग चीज़ है, आप ढूंढना चाह रहे हैं तो मिल सकता है, हो सकता है मिल जाए, लेकिन आपको ढूंढने की अब ज़रूरत नहीं है। आप हमारा वीडियो देख रहे हैं तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि किसी भी टाइप का कोई भी पार्ट आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट में जाके कमेंट करिए और मुझे बताइए कि आपको किस टाइप का कौन सा पार्ट चाहिए। मैं आपके साथ कोऑर्डिनेट करूँगा, आपसे बात करूँगा और आपसे बात करके वो पार्ट मैं आपको बड़े ईजिली आपको घर बैठे बैठे आपको प्रोवाइड करवा दूँगा। आप इंडिया की किसी भी कोने से, किसी भी जगह से ऑनलाइन आप वो प्रोडक्ट मंगवा सकते हैं। कोरियर चार्जेस भी बहुत कम होगा। सबसे अच्छी बात यह है कि वो सी ओ डी होगा, कैश ऑन डिलीवरी होगा। तो कैश ऑन डिलीवरी में तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। जब प्रोडक्ट आपके पास पहुंचेगा, आपके हाथ में पहुंचेगा, तब आप पेमेंट करेंगे, ठीक है। तो कैश ऑन डिलीवरी में कोई टेंशन की ज़रूरत नहीं है आपको। ऐसा नहीं कि हमने आपसे बोला कि पहले आप पैसे भेज दो बाद में मैं आपको प्रोडक्ट भेजता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। वो सी ओ डी होगा, आप उसको देखेंगे, जो लिंक मैं आपको भेजूँगा उस पर आप देखिएगा वो पार्ट कितने का, टोटल कॉस्ट आपका कितने का पड़ रहा है। फिर आप चाहें तो वहाँ पता भी कर सकते हैं, ऑनलाइन और भी साइडों पे जाके वो प्रोडक्ट देख सकते हैं। और जो पार्ट मैं आपको दूंगा वो पार्ट आपका क्वालिटी बेस्ड पार्ट होगा, क्वालिटी बहुत अच्छी होगी, ड्यूरेबल पार्ट होगा, ठीक है, अच्छा चलेगा पार्ट आपको। वही पार्ट आप और भी जगह जा कर के आप रिसर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। आपको उस कॉस्ट में उस वो पार्ट आपको नहीं मिल पाएगा जिस रेंज में मैं दे रहा हूँ, क्योंकि मेरा मेन पर्पज़ ये है कि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा व्यूअर्स हमारे साथ जुड़े रहें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो ये एक छोटा सा जो है हेल्प मैं आप लोगों का करना चाहता हूँ। और देखिए मैं आप लोगों को कुछ पार्ट दिखा भी दे रहा हूँ। देखिए कंसील सिस्टम का पार्ट है, ये कंसील सिस्टम में लगता है, ठीक है। कंसील सिस्टम का इनलेट वाल है जिससे पानी भरता है। और दूसरा ये भी देखिए कंसील सिस्टम का पार्ट है, ये कंसील सिस्टम का अगर इस टाइप का भी आपको चाहिए तो हमारे पास मिल जाएगा, ये भी अवेलेबल है हमारे पास, ये भी हमारे पास अवेलेबल है, आपको मिल जाएगा। ये भी देखिए Ballcock है, ये इनलेट वाल, ये वन पीस टू पीस किसी में भी आप फिट कर सकते हैं, किसी में भी लग जाता है। ये भी अवेलेबल है, ये भी मिल जाएगा।
ये flush valve है, जैसे जो पुश करते हैं बटन, और ये flush की flush valve है, वन पीस का flush valve है, ये मिल जाएगा आपको। टू पीस का भी flush valve मेरे पास मिल जाएगा आपको। देखिए इस टाइप का भी मिल जाएगा, ये टू पीस का है, ये भी मिल जाएगा आपको। एक दूसरा टू पीस का आता है, वो भी मिल जाएगा हमारे पास आपको। देखिए ये भी है। अब ये क्या होता है ना, जैसे ये आपने देखा ये Ballcock है, ये इनलेट वाल है, इसमें क्या होता है ये छोटे बड़े सभी सिस्टम में लग जाता है और ये भी छोटे बड़े सिस्टम में लग जाता है, क्योंकि ये सब एडजस्टेबल होता है। एडजस्टेबल का मतलब ये है कि जैसे अभी देखिए यहाँ पे एक बटन लगा हुआ है, इसको दबा के हमने इसको खींचा तो ये देखिए एक्सटेंड एक्सटेंड हो गया, बड़ा हो गया। तो ये क्या है, जब आपका सिस्टम बड़ा होगा तो आप इसको बढ़ा के एक्सटेंड कर सकते हैं, जिससे वाटर लेवल आपका ऊपर तक चला जाएगा। अभी इसको छोटे सिस्टम में लगाना है तो इसको यहाँ से ये जो बटन देख रहे हैं आप, इसको दबाइए और सीधा नीचे लाइए, देखिए छोटा हो गया, इसका वाटर लेवल यहाँ आ गया, यहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। तो ये क्या है कि एडजस्टेबल होता है, तो वन पीस टू पीस के लिए सभी के लिए होता है। और ये भी वही चीज़ है, ये भी वन पीस टू पीस के लिए होता है। और पूरा किट आपको चाहिए होगा तो पूरा किट आपको एक साथ मिल जाएगा, अलग अलग भी मिल जाएगा। तो मेरा मेन पर्पज़ ये है कि देखिए आप लोगों को कहीं इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है, कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। आपको कोई भी स्पेयर पार्ट चाहिए, रिपेयरिंग का वीडियो तो मेरे चैनल पे है ही है, आप वो सब देख ही सकते हैं। रिपेयरिंग करके चलता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं चलता है अगर आपको पार्ट की ज़रूरत है, स्पेयर पार्ट बदलना पड़ रहा है, टूट गया है, सड़ गया है, तो आप हमसे कमेंट बॉक्स करके हमसे हमें बताइए, हम आपको स्पेयर पार्ट प्रोवाइड करवा देंगे। और उस पर जब आपको मैं लिंक भेजूँगा तो उस पर आप जा करके देख लीजिए, उसको कॉस्ट बहुत ही आपको बहुत कम जो है खर्चे में आपके घर पे आपको डिलीवर हो जाएगा, क्योंकि उसका डिलीवरी कॉस्ट मुझे लग रहा है बहुत ज़्यादा से ज़्यादा एक पार्ट आप मंगवाएंगे तो उसमें पचास साठ रुपये का डिलीवरी कॉस्ट पड़ता है। तो ऐसा भी नहीं कि आपको महंगा पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत सस्ता मिलेगा, मार्केट से हर जगह से आपको सस्ता पार्ट मिलेगा हमारे पास। देखिए ये सब पार्ट्स हैं हमारे पास, ठीक है। तो ये इस टाइप के सभी पार्ट्स आपको हमारे पास मिल जाएंगे। तो आप लोग इस तरीके से जो है, अगर आपके किसी और जानने वाले हैं, किसी और को चाहिए तो आप प्लीज़ इस वीडियो को जो है आप उनके साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। और मुझसे जितना सपोर्ट हो सकेगा मैं आप लोगों का सपोर्ट करता रहूँगा, और आप लोग भी थोड़ा सा मेरा साथ दीजिए और चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।